नेक्स्ट पार्ट है करिकुलम। करिकुलम से रिलेटेड TET और नेशनल पॉलिसी में जो वर्ड सुजेस्टेड है बार बार उनकी चर्चा करेंगे। फर्स्ट है हमारे पास फ्लेक्सिबल करिकुलम। अब वर्ड फ्लेक्सिबल है, इसके उल्ट रिजिड करिकुलम है तो वो रॉन्ग होगा। लचीला पाठ्यक्रम, वैकल्पिक पाठ्यक्रम, शिक्षार्थी केंद्रित पाठ्यक्रम, समुदाय केंद्रित पाठ्यक्रम, अनुभव केंद्रित पाठ्यक्रम। ओके, तो यहाँ पर है अल्टरनेटिव करिकुलम, साथ में learner centred, community centred, experience centre. इसमें मेरे ख्याल में सिर्फ एक ये करिकुलम होगा जो आपको तंग कर रहा होगा कि ये क्या होता है। ये अल्टरनेटिव करिकुलम की डेफिनेशन है जिसमें ये है कि माध्यमिक या गंभीर विकलांग छात्रों के लिए डिजाइन किया गया जो महत्वपूर्ण संशोधनों के बिना मुख्य सामान्य शिक्षा पाठ्यक्रम तक पहुंचाने में सक्षम नहीं है। जो नॉर्मल करिकुलम है वो कुछ सिवियर डिसेबल्ड बच्चे हैं उनके लिए सूटेबल नहीं है, तो वो उसकी जगह पर उन बच्चों के लिए, जैसे तारे ज़मीं पर ईशान था, ऐसे बच्चों के लिए कुछ नया करिकुलम बनाया जाता है, पिछले को बेस रखा जाता है साथ में, तो इसको अल्टरनेटिव करिकुलम कहते हैं। उसमें इंडिविजुअल स्टडी भी हो सकती है, ऑनलाइन लर्निंग भी हो सकती है, है ना। तो ये सुजेस्टेड है। मल्टी एज क्लासरूम हो सकते हैं, मल्टी लिंगुअल इंटरेक्शन हो सकता है according to need of learners. हाँ, ये नेशनल करिकुलम 2020 में से है। No hard separation, it means multi disciplinary. ये वर्ड बार बार आएगा, आगे चल के बताता हूँ। Interdisciplinary, multi disciplinary, cross disciplinary और डिसिप्लिनरी, ये टर्म्स आ सकती हैं। इनमें से राइट और रॉन्ग कौन सी होंगी? यहाँ पर है कि हार्ड सेपरेशन नहीं होगी, किन के बीच जो कठिन दीवार नहीं होगी, आर्ट एंड साइंस के बिटवीन, ये पहला राइट आंसर होगा। Curriculum and curricular and extra curricular activity, ये बिल्कुल होगा, ये सेपरेट नहीं होगी, एक दूसरे के साथ अब मिलके चलेंगी। पाठ्य चर्चा और पाठ्योत्तर गतिविधियां, ये साथ साथ वोकेशनल एंड एकेडमिक स्ट्रीम। ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी ने कहा है कि नो हार्ड सेपरेशन बिटवीन, है ना, तीन ऑप्शन दी गई हो और एक नई ऑप्शन डाल दी गई हो, जहाँ नॉट करके पूछा हो आपने, वो चौथी डालनी है। That is why आपको आर्ट, साइंस, करिकुलर और वोकेशनल एंड एकेडमिक स्ट्रीम, इनके कॉम्बिनेशन को यहाँ पर सर्कल करके कॉपी पर लिख लेना चाहिए। अच्छा, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी ने किस पर जोर दिया है? अगर चार ऑप्शन आती हैं इंटर, मल्टी, क्रॉस, ट्रांस, तो आप मल्टी डिसिप्लिनरी पर राइट आंसर इसको कहोगे। हाँ, आपको यह समझ लेना चाहिए कि अगर नेशनल 20 के बिना ये क्वेश्चन आता है तो इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोच भी बेटर है, ये होलिस्टिक अप्रोच है, क्रॉस डिसिप्लिनरी भी बेटर है, इनमें से कोई भी होगा वो राइट आंसर होगा। ट्रांस डिसिप्लिनरी भी बेटर है। अगर अकेला डिसिप्लिनरी आता है तो वो रॉन्ग होगा। इसलिए इन तीनों के बीच जो डिफरेंस है वो समझ लेना चाहिए। ये इंटरडिसिप्लिनरी की तीन ब्रांचेज हैं। अगर इस डायग्राम से समझ आता है जिसमें मल्टी में सेपरेशन है, इंटर में सेपरेशन, जो डिसिप्लिन नहीं समझ आता तो सब्जेक्ट है ना, तो आप लेके चलो साइंस, मैथ, साइकोलॉजी वगैरह हैं, वो अलग अलग हैं, है ना, लेकिन एक जो टॉपिक है, प्रोजेक्ट है, वो अपने हिसाब से कर रहे हैं, लेकिन उनकी बाउंड्री जो अलग रहती है। आगे चल के इसकी डेफिनेशन लिखी हुई बताता हूँ। अच्छा, इंटर में वो मर्ज हो रहे हैं और ट्रांस डिसिप्लिन में पूरे मर्ज हो रहे हैं, लेकिन इससे मेरे ख्याल में ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। ये वर्डिंग खुद मैंने आइडेंटिफाई की है, तो इनको आप मेरे ख्याल में लर्न कर लीजिए। जो डिसिप्लिनरी है, मान लीजिए साइकोलॉजी सब्जेक्ट है, तो उसकी स्पेशलाइज्ड नॉलेज यहाँ पर किसी जैसे यूनिवर्सिटी में किसी भी एक डिसिप्लिन पर रिसर्च इन डेप्थ की जाती है तो स्पेशलाइजेशन होती है। वो डिसिप्लिनरी जो सिस्टम, एजुकेशन सिस्टम था अभी तक वो चल रहा था। अब higher education even school level में भी मल्टी डिसिप्लिनरी वर्ड यूज किया गया है 2020 में। और दूसरा ये इन डेप्थ कंटेंट नॉलेज होगी, एक ही सब्जेक्ट की होगी ये बात, it means एक ही सब्जेक्ट है, उसका दूसरे से कोई लेना देना नहीं है। अब मल्टी डिसिप्लिनरी जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी ने कहा है वो नेचुरली है कि एक से ज़्यादा डिसिप्लिन है और एक से ज़्यादा डिसिप्लिन वो एक दूसरे वो बाउंड्री उनका डिपार्टमेंट जैसे यूनिवर्सिटी में अलग अलग ही बना रहेगा, लेकिन वो थोड़ा मिलके काम कर रहे हैं, इनसे मिलके काम कर रहे हैं, इनसे मिलके काम कर रहे हैं। जो नॉलेज उन्होंने जनरेट करनी है वो एक दूसरे की सहायता ले सकते हैं, कंबाइन हो सकते हैं, पर बाउंड्री अलग अलग रहेंगी। जब बाउंड्री भी मर्ज होने लगे, इतना सिंथेसिस होने लगे कि वो एक दूसरे के रिसर्च मेथड्स हैं, नॉलेज हैं, और एक दूसरे डिसिप्लिन या सब्जेक्ट के बीच में लिंक ही स्थापित हो जाए, ओवरलैपिंग हो जाए। It means इसमें थोड़ा सा ज़्यादा मेरे ख्याल में 2040 में जो पॉलिसी आएगी उसमें वर्ड यूज हो जाएगा इंटरडिसिप्लिनरी या ट्रांसडिसिप्लिनरी, लेकिन होना आना कुछ नहीं है, ये हमको ही पता है क्योंकि हम मल्टी ये ही अभी तक सिस्टम चल रहा है। हाँ, डिग्री इसकी मिलनी शुरू हो जाएगी पर आपने उत्तर वही देना है। अच्छा, ट्रांस में प्रॉब्लम फोकस्ड होगा कि एक प्रॉब्लम है तो बाकी पता ही नहीं चल रहा है कि वो किस डिसिप्लिन की, साइकोलॉजी की प्रॉब्लम है, एजुकेशन की है, सोशियोलॉजी की है, किसी और सब्जेक्ट की है। मतलब के प्रॉब्लम जब प्रोजेक्ट ओरिएंटेड जो काम चल रहा होगा, ये टोटल होलिस्टिक और टोटल इंटीग्रेटेड अप्रोच होगी। अगर इंटीग्रेटेड वर्ड भी आता है तो भी आपने उसको टिक करना है।
अगर करिकुलम पर क्वेश्चन आता है, सिंपली ट्रांसडिसिप्लिनरी हाईएस्ट मर्ज हो रहा है, होलिस्टिक है, उससे कम इंटरडिसिप्लिनरी, उससे कम मल्टी, ऑल डिसिप्लिनरी बिल्कुल सेपरेट। अच्छा, करेक्ट ऑप्शन अगला क्या है? एम्फेसिस ऑन कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग। ये दोनों बातें, दोनों को एनसर्कल कर रहा हूं। Rather than rote learning, rote जहां भी आता है गलत हो जाएगा, और लर्निंग फॉर एग्जाम ये भी गलत हो जाएगा। ठीक है, जो कंसेप्चुअल लर्निंग है ये राइट आंसर होगा। रटकर सीखने और परीक्षा के लिए सीखने की बजाय वैचारिक समझ पर जोर, ये TET में से ऑप्शन है। क्रिएटिविटी ऑलरेडी डिस्कस हो चुका है, क्रिटिकल थिंकिंग हो चुका है, और एनकरेज लॉजिकल डिसीजन मेकिंग, ये सारी लाइफ स्किल्स है, आगे चल के फिर आगे। और इनोवेशंस, ये बार बार पॉलिसी में यूज किया गया है, इसको राइट आंसर लेके चलना है। तात्विक निर्णय लेने और नवाचार को प्रोत्साहित करने के लिए रचनात्मक और महत्वपूर्ण सोच, ये नेशनल पॉलिसी में यूज किया गया है, उसी की फ्रेज है। Multilingualism and power of language, ये स्पेशल कलर किए हैं, इसको एनसर्कल कर लीजिए। Power of language 2020 में बार बार यूज किया गया है। इन टीचिंग एंड लर्निंग, बहुभाषावाद और शिक्षण और सीखने की भाषा की शक्ति। थोड़ी ट्रांसलेशन गलत है मेरे ख्याल में, यहां से आप समझ सकते हैं। जीवन कौशल पहले बात हो चुकी है, कम्युनिकेशन भी है, कोऑपरेशन भी है, टीम वर्क भी है, रेजिलेंस भी है। ये पहले नहीं हुए, इसको इनको राइट डाउन कर लीजिए। संचार, सहयोग, टीम वर्क और लचकीलापन। रेजिलेंस होता है जब आपका दिल दुखता है, आपको दुख मिलता है तो कितनी देर बाद आप नॉर्मल हो जाते हैं। एक शख्स है जो 10 मिनट में, एक छोटा बच्चा देखो रो के शायद 5 मिनट में फिर नॉर्मल हो जाता है। बड़ा जो है जब हर्ट होता है 10 दिन तक नहीं होता। It means resiliency जो बच्चे की ज्यादा है। तो ये लाइफ स्किल है कि आपने दुख के बावजूद जल्दी नॉर्मल कैसे होना। ये नेशनल पॉलिसी में बार बार यूज किया गया है। Extensive use of technology in teaching and learning, प्रौद्योगिकी का व्यापक उपयोग। Respect for diversity word use किया गया है बार बार। And respect for local context, local context को बहुत महत्व दिया गया है इस स्लाइड में। अगर लेना है आपने नया word, local context in all curriculum, pedagogy and policy. विविधता जो डाइवर्सिटी है ना, के लिए सम्मान और सभी पाठ्यक्रम, शिक्षा शास्त्र और नीति में स्थानीय संदर्भ हिंदी में के लिए सम्मान। फुल इक्विटी, पूर्ण समता आएगी यहाँ से पर। इक्विटी के लिए समता है और इक्वालिटी के लिए समानता है, ये वर्ड समझ लेना है। यहाँ पर समानता लिखा है, ये समता आपने समझना। और इंक्लूजन समावेश, नया वर्ड यूज किया गया है, जैसे ट्रांजेक्टरीज था ऐसे ही सिनर्जी। सिनर्जी का मीनिंग है ये आप खुद पढ़ लीजिए, वैसे अगर पढ़ना है, the combination of power of a group of things when they are working together that is greater than the total power achieved by each working separately। बड़ी अजीब बात है एक। फॉर एग्जाम्पल ये एक प्रोजेक्ट है, फॉर एग्जाम्पल ये एक प्रोजेक्ट है, इस पर तीन बंदे, 1 2 3 बंदे सेपरेटली काम करते हैं और इनकी आउटपुट होती है इतनी इतनी इतनी। ओके, जब ये तीनों मिलके काम करते हैं, ये तीनों मिलके काम करते हैं इकट्ठे, तो इनकी आउटपुट ये मान लीजिए 10 10 10 है, लेकिन इनकी आउटपुट अगर इकट्ठे काम करते हैं तो मान लीजिए वो 40 आ रही है, वैसे बता रहा हूं। तो वही प्रोजेक्ट इंडिविजुअल के काम करने से आउटपुट कम आ रही है, वही प्रोजेक्ट ग्रुप के काम करने से आउटपुट ज्यादा आ रही है। इसको सिनर्जी बोला है, ऐसे कंसेप्ट को synergy in curriculum, curriculum across all level of education. देखिए स्कूल और हायर एजुकेशन में हिंदी में तालमेल इसको बोला गया है, तालमेल के सभी स्तरों पर पाठ्यक्रम की शिक्षा। नहीं, यहां पर है पाठ्यक्रम में तालमेल, एजुकेशन के सभी स्तरों पर पाठ्यक्रम में तालमेल। लेकिन सिनर्जी का दूसरा मतलब जो है मैं पीछे बता के आया हूं कि एक इंडिविजुअल की दूसरे से तालमेल और दूसरे की तीसरे से एक से तालमेल। यहां पर करिकुलम के एस्पेक्ट की सिनर्जी बोला गया है। Most important, light but tight, इसका मीनिंग भी पूछा जाएगा। Regulatory framework to ensure integrity, ये करना होगा, इंपॉर्टेंट है। ट्रांसपेरेंसी एंड रिसोर्स एफिकेसी, स्वायत्तता, सुशासन, सशक्तिकरण के माध्यम से नवाचार और लीक से हटकर विचारों को प्रोत्साहित करते हुए ऑडिट और सार्वजनिक प्रकटीकरण के माध्यम से शैक्षणिक प्रणाली का अखंडता, ये देखिए पारदर्शिता और संसाधन दक्षता और सुनिश्चितता करने के लिए हल्का हल्का लेकिन चुस्त नियामक ढांचा। तो ये वर्ड आपको नेचुरली है, ये ऐसे ही लिखने होंगे। तो ऑडिट की बात की गई है। ये word out of box ideas through autonomy, good governance and empowerment, ये पैरा आपको सारा लिख लेना चाहिए क्योंकि इसमें से कई तरह के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। सबसे ज्यादा है important innovation and out of box idea through autonomy, good governance and empowerment. ये ऑप्शन दिए जा सकते हैं कि ये इन तीनों में से NEP में कौन से यूज़ किए गए हैं, ऑटोनॉमी, गवर्नेंस एंड एम्पावरमेंट, और तीसरा गलत आंसर हो सकता है। तो इस वीडियो में इतना ही। TET बेसिक कोर्स, अगर आपके पास कम समय है, Learn to Actualize पर जाके प्लेलिस्ट में जाकर TET बेसिक कोर्स है, उसमें जो ऑप्शन हमेशा सही होते हैं, टैग वर्ड का एनालिसिस किया गया है, जिसकी ये तीसरी वीडियो है, बाकी दो का लिंक भी नीचे दिया गया होगा। इसके अलावा MCQ question कैसे सॉल्व करने हैं, उनके लिए रैशनल गेस या logical guess, probability based guess और रैंडम गेस, इस पर तीन वीडियो होगी। एक अलग से वीडियो होगा कि पेपर को कैसे अटेम्प्ट करना है। इसके अलावा प्रीवियस ईयर के पेपर, अगर टाइम कम है इतना कर लीजिए तो नेचुरली आपका स्कोर इंक्रीज हो सकता है। कोई सुजेशन हो, learn to actualize doctor Tirath Singh, welcome.